भरवा करेले बनाने का कोई और तरीका पसंद नहीं आएगा आपको इसके सामने क्योंकि जो करेले है ना वो आपके कड़वे भी नहीं बनेंगे इस तरीके से साथी स्टफिंग बाहर नहीं निकलेगी जैसे कि आप देख रहे हैं मैंने कोई धागा भी नहीं बानना है फिर अब करेलों को छीलना है सबसे पहले आगे और पीछे से थोड़ा थोड़ा सा कट कर देंगे इसे और इस तरह स्क्रेच करते हुए छीलेंगे हो सके तो आप नाइफ से ही चीले अगर आप पीलर से चीलते हैं तो जो इसके नहीं वो ज्यादा निकल जाती है पीलर से करेले क सभी करेले चीलने के बाद अब यह जो छिलके बचे हुए है करेले के उनको आपको फैकना नहीं है इन्हें भी यूज करेंगे स्टफिंग में और यह चिलके कडवे होते हैं इसके लिए सबसे पहले आप इन्हें नमक लगा कर कुछ देर के लिए रख देंगे ऐसे ही यह म करेले के जॉइंट से कटना लगा है हलका सब बीच में से लगाएं और मैं इसके बीज निकाल दूंगी वैसे तो बीज के साथ भी आप स्टफिंग कर सकते हैं लेकिन यह जो बीज है इनको भी मैं स्टफिंग में यूज करूंगी इस तरीके से जो हम स्टफिंग करेंगे तो ज्यादा अमाउंट में स्टफिंग कर पाएंगे करेले के अंदर करेले के ऊपर भी इस तरह से नमक लगा देंगे नमक लगाने से करेले का कड़वापन धुड़ा सा काम हो जाता है सभी करेलों में इसी तरह से मैंने कट लगा कर बीज निकाल दिये हैं और नमक लगा कर रख दिया है अब इन्हें लगबग 15 मिनट के लिए मैं ऐसे ही ढख कर रख दूंगी और यह जो बीज बचे हुए है ना इनके ऊपर भी थोड़ा सा नमक डाल कर मैं जो छिलके वाली प्लेट है उसी में रख दूंगी साथ में ही 15 मिनट के बाद यह जो करेले हैं इनको पहले अच्छी से दो लेंगे करेलों को हलके हाथ से इस तरह निचोड कर निकाल लेंगे प्लेट में इसके बाद यह जो बीज और छिलके हैं इनको भी धोलेंगे पानी से अच्छी से यह मैंने निकाल लिया है बीज और छिलकों को एक छल्ली में अब कड़ाई में डालेंगे लगबग 2 कप पानी और उपर से रखेंगे इस तरह की कोई प्लेट और इसमें रखदेंगे करेले हमें करेलों को भाप में पकाना हैं लगबग 10-15 मिनट तक इस जो हमारे करेले हैं वो कड़वे नहीं बनते हैं साथ ही जब मिने ओल में फ्रा साला तयार इसके लिए मैंने दो मिलिम साइज की प्याज ली जिनको इस तरह रफली कट कर लिया है खटे टेस्ट के लिए मैंने एक अच्छा आम लिया है आप चाहे तो अम्चूर पावडर ले सकते हैं इसे कट करके डालेंगे पीसिज में आज से दसकली लैसुन की और एक इंच अद्रक का टुकडा जिसको मैंने रफली कट करके डाला है हरी मिर्च धनिया पावडर लगभग देड़ बड़ा चम्मच साथ में डालेंगे सौफ दो बड़ा चम्मच जीरा एक चोटी चम्मच थोड़ी सी हींग नमक डालेंगे ट थोड़ा सा डालेंगे इसमें पानी ध्यान रखे पानी आपको ज्यादा एड नहीं करना है और यहार में थोड़ा सा ज्यादा मसाला हो गया है तो मैंसे दो बार में पीसने वाली हूँ पीसने के बाद मैंने से निकाल लिया है एक बोल में और इसी जार में जो छिलके और बीज थे उन्हें भी डालकर पीसेंगे लेकिन बिल्कुल बारिक आपको इन्हें नहीं पीसना है हलका दरदरा पीसें पैन में डालेंगे लगबग दो बड़े चम्मर सर्सो का तेल आप कोई भी कुकिंग ओई ले सकते हैं और इसे अच्छे से गरम हो जाने देंगे इसमे डालेंगे दरदरे पीसे हुए बीज और चिलके आप चाहे तो इन्हें बिना पीसे हुए भी डाल सकते हैं मसाले में उस कि हलका सा गोल्डन कलर हो गया है इनका इसमें डाल देंगे पिसा हुए मसाला और मसाले को भी अच्छे से बूल लेंगे अच्छे से मैंने भूल लिया है अब कर देंगे गेस को ओ और इसे थुड़ा सा ठंडा हो जाने देंगे तब तक जो हमने करेले स्ट्रीम करने के लिए रखे थे लगभग 15 मिनट हो गए है उनको रखे हुए भी गैस को आफ कर देंगे और इन करेलों को निकाल लेंगे इसमें से कि ने करेले और स्ट्राइंग जब थोड़े से ठंडे हो जाएंगे उसके बाद स्ट्फिंग करना शुरू करेंगे तो करेले में इतनी अफ़टे मेरते टायंsystem और दियान रखेंगे बहुत ज्यादा बीना भरें इतनी स्टफिंग भर है कि जो करेला है वो अच्छे सी स्टफिंग को कवर कर ले जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं करेलों को फ्राय करने के लिए ओयल मैंने पहले से गरम कर लिया है इन में एक एक करके रखेंगे करेलों को कि थोड़ा सा पैन को इस तरह से हिला देंगे जिससे कि जो करेले है वो ऐल से अच्छे से कवर हो जाएंगे अब इन्हें में फ्राय करना है हलका सा गोल्डन हो जाएंगे तब तक और बीच-पीच में पलटते रहेंगे कि आप देख सकते हो कि जो मसाला है ना वो बिलकुल निकल नहीं रहा है करेले से बाहर यह मैं पलट रही हूं फिर भी लगभग 10-15 मिनट हो गए है करेलों को फ्राय होते हुए लो मीडियम फ्लेम पर मैंने फ्राय किया है और कलर आप देख सकते हैं चेंज हो गया है बस इतना ही इन्हें फ्राय करेंगे अब इन्हें निकाल लेंगे ओल में से और ओल जो बचा हुआ है ना इसको हम तड़के म सब्लड़ी में जरूब ट्राय करके देखें इस भरवा करेले की रैसेपी को आप बाह बार बनाओ वえー अगे कैसी लगई है आपको ये रैसेपी तो मिलते है नेक्स्ट वीडियो में एक्स्ट रैसेपी के साथ तब तक के लिए थन्क्यू पबाई